Dear student, BCom part second के एन एफ के second paper financial accounting and decision making में आज का हमारा टॉपिक लॉस ऑफ स्टॉक पे है। लॉस ऑफ स्टॉक के संबंध में एक वीडियो मैंने आपको पहले भी सेंड की है, आप उसको अवश्य देखें। उसमें यह बताया गया है कि किस प्रकार से क्लेम किया जाता है स्टॉक की हानि के संबंध में, मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट किस प्रकार से बनाया जाता है और मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट से संबंधित विभिन्न मदों का किस प्रकार से उपचार या ट्रीटमेंट किया जाता है। आज का हमारा टॉपिक इसी पे है, लॉस ऑफ स्टॉक में। आपने कई दफ़ा देखा होगा कि किसी दुकानदार के पास आप जाते हैं तो वो आपको ऐसा माल जो कि कम बिकता है या कि उसमें किसी प्रकार का नुक्स है या ओल्ड फैशन का हो गया है, वो उसको लागत से भी कम मूल्य पे आपको विक्रय करता है। ऐसे विक्रय किए जाने वाले को हम कम बिक्री वाला माल कहते हैं। व्यवसायी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उस पर किसी प्रकार का लाभ तो छोड़िए, उसको लागत से कम मूल्य के ऊपर बेचता है। और ऐसा माल के संबंध में व्यवसायी कई दफ़ा वर्ष के अंत में जब रहती का मूल्यांकन किया जाता है तो उससे संबंधित कुछ हानि को वो अपलिखित भी करके उसके बुक मूल्य को यानी उसकी वास्तविक लागत को कम कर देता है। बीमा कंपनी से दावा लेने के लिए यह आवश्यक है कि ऐसे कम बिक्री वाले माल को भी उसकी ओरिजिनल लागत पे लाया जाए। इसलिए हम मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते समय ऐसे माल को जो टोटल हमारा सेल्स है या जो हमारा माल है उसको हम दो भागों में विभाजित कर देते हैं, एक सामान्य मद एवं एक असामान्य मद। सामान्य मद जिसे हम नॉर्मल आइटम कह रहे हैं, ये इनके ऊपर व्यवसायी ने लाभ कमाया है, और असामान्य मद वे हैं जो कि कम बिक्री वाला माल है जिसके ऊपर उसने हानि के ऊपर ही उस व्यवसाय का विक्रय किया होगा। एक एग्जाम्पल की सहायता से हम समझने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से क्लेम किया जाएगा। ये कह रहे हैं कि 1 अप्रैल 2020 को मिस्टर एक्स का स्टॉक जल गया, कुछ सूचनाएं बचा ली गई हैं जिसके आधार जो आपको दी जा रही हैं, जैसे कि स्टॉक है पिछले साल का ओपनिंग स्टॉक है 1 जनवरी 2019 का 73,500, पिछले साल का ही क्लोजिंग स्टॉक भी दे रखा है 79,600, पूरे वर्ष भर का पिछले साल के परचेज और सेल्स के आंकड़े दे रखे हैं 3,98,000 और 4,87,000। इस वर्ष के प्रारंभ में आग लगने की तिथि से पूर्व के परचेज और किराए भी सेल्स के आंकड़े भी आपको दिए गए हैं 1,62,000 और दो लाख बत-, दो लाख इकतीस हज़ार दो सौ।
कुछ और सूचनाएँ दी गई जिसमें यूँ कहा कि जो वैल्यू किया गया थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 को जब इन्होंने बैलेंस शीट बनाई तो 2300 रुपये इन्होंने रिटर्न ऑफ किए ऑन सर्टेन स्टॉक। कुछ इस प्रकार का माल था जो कि कम बिक्री वाला था, जिसकी कुल लागत जो है वैसे लागत देखी जाए तो वो छः हज़ार नौ सौ रुपये थी। तो कहने का तात्पर्य ये है कि जब इन्होंने पिछले साल का अपना ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, फाइनेंशियल बैलेंस शीट बनाई, तो उस वक्त एक माल जो कि कम बिक्री का था जिसका कि कॉस्ट छः हज़ार नौ सौ रुपये थी, उसके संबंध में दो हज़ार तीन सौ रुपये रिटर्न ऑफ किए गए थे। ये कह रहे हैं कि a portion of these goods were sold in March, इसमें से कुछ मार्च में बेचा गया है दो सौ पचास रुपये की हानि उठाकर, जिसका कि वास्तविक मूल्य चौंतीस सौ पचास रुपये है। आगे इन्होंने कहा the remainder of the stock was not estimated to be worth is, बाकी जो बचा माल है वो उसकी ओरिजिनल कॉस्ट पे ही अनुमानित किया गया है। यानी जैसे छः हज़ार नौ सौ रुपये का था तो चौंतीस सौ पचास आधा माल तो इन्होंने बेच दिया और आधा माल जो बचा है वो कह रहे हैं कि वो उसकी ओरिजिनल यानी जो वास्तविक लागत है उसी पे ही वैल्यूड किया गया है। Subject to the above exception gross profit has remained at a uniform rate throughout the year. ये कह रहे हैं कि सकल लाभ की दर सामान्य रूप से पूरे वर्ष के लिए सामान्य रही है। जो स्टॉक बचा लिया गया, जैसे मैंने आपको पिछली बार बताया था कि कुछ माल बच जाता है आग लगने के फलस्वरूप, तो उसमें बचाया गया माल पाँच हज़ार आठ सौ रुपये का है। व्यवसायी ने पचास हज़ार रुपये की बीमा पॉलिसी ले रखी है और औसत वाक्य लागू होता है। आपसे कहा गया है कि क्लेम ऑफ स्टॉक बताइए आप। सबसे पूर्व मैं आपको बताऊँ कि इन्होंने पिछले साल के हमें आंकड़े दिए गए हैं, रेट ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट नहीं दी गई है। यदि ग्रॉस प्रॉफिट की रेट नहीं दी जाती है तो सर्वप्रथम हम उसको कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर हमें पिछले वर्ष से संबंधित आंकड़े दिए गए हैं, उसके आधार पे हम सकल लाभ ज्ञात करेंगे और फिर बिक्री के आधार पे उसका रेट या दर ज्ञात कर लेंगे। तो पिछले साल का ट्रेडिंग अकाउंट हम बनाते हैं। उस देखिए trading account for the year ended thirty first March दो हज़ार उन्नीस। हमें ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, परचेज दे रखा है, हम इन दोनों को लिख देंगे। तिहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये डेबिट साइड में और तीन लाख अट्ठानवे हज़ार। सेल्स के आंकड़े भी हमें पिछले वर्ष के दिए गए हैं, हम उसको एज it is लिख देंगे चार लाख सत्तासी हज़ार। पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक हमको दिया गया है, हम उसको लिख लेंगे, लेकिन उसके संबंध में एक सूचना और दी गई थी कि इन्होंने कम बिक्री वाले माल के संबंध में दो हज़ार तीन सौ रुपये रिटर्न ऑफ किए हैं। हम उस माल को उसके ओरिजिनल कॉस्ट के ऊपर लाने के लिए ये जोड़ देंगे। तो क्लोजिंग स्टॉक 81,900 का होगा, जिसमें से छः हज़ार नौ सौ रुपये का एबनॉर्मल आइटम और बाकी का पचहत्तर हज़ार रुपये नॉर्मल आइटम होगा। हम इस व्यापार खाते से सकल लाभ ज्ञात कर लेंगे तो हमारा सकल लाभ निकल के आ रहा है सत्तानवे हज़ार चार सौ। इसी आधार पे हम रेट ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लेंगे, सकल लाभ इंटू हंड्रेड ऑब्लिक विक्रय, तो ये हमारी ग्रॉस प्रॉफिट की रेट जो निकल के आएगी वो ट्वेंटी परसेंट निकल के आ गई है। अब हम मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट से को बनाएंगे और ये ज्ञात करेंगे कि हमारा जो स्टॉक जल गया उसका मूल्य क्या था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि हम टोटल जो माल के संबंध में जो मदें हैं उनको नॉर्मल आइटम और एबनॉर्मल आइटम में सेपरेट करेंगे, अलग-अलग करेंगे। तो जैसे कि ओपनिंग स्टॉक टोटल तो इक्यासी हज़ार नौ सौ अभी मैंने पूर्व में आपको अभी बताया आपको ट्रेडिंग अकाउंट बनाया जब, लेकिन उसमें से असामान्य मदें छः हज़ार नौ सौ रुपये की हैं और नॉर्मल आइटम पचहत्तर हज़ार रुपये का है। उसके बाद हम परचेजें लिख देंगे जो कि नॉर्मल ही है, एक लाख बासठ हज़ार रुपये। सेल्स, सेल्स में आपको ये समझना है कि जो सेल्स टोटल दी गई है वो दो लाख इकतीस हज़ार दो सौ रुपये है, जिसमें से असामान्य मद की जो सेल्स है इन्होंने कहा कि उसको दो सौ, जिसकी वैल्यू चौंतीस सौ पचास रुपये थी और दो सौ पचास रुपये की हानि पर उसको बेचा गया, तो वास्तव में उसकी जो सेल्स होगी वो तीन हज़ार दो सौ रुपये होगी। इसको इसमें से घटा देंगे, नॉर्मल आइटम की सेल्स दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये निकलेगी। इसके ऊपर हम सकल लाभ ज्ञात करेंगे। उसके बाद जो लॉस हुआ है उसको भी क्रेडिट साइड में दिखा देंगे, बाय लॉस दो सौ पचास रुपये जो एबनॉर्मल आइटम पे हुआ है। उसके बाद हम सकल लाभ ज्ञात करेंगे, दो लाख अट्ठाईस हज़ार पे बीस परसेंट की दर से ये पैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये आता है। तत्पश्चात हम इस मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट से जो माल जल गया उसका मूल्य निकालेंगे, तो जो क्लोजिंग स्टॉक निकल के आ रहा है वो नॉर्मल आइटम के संबंध में चौवन हज़ार छः सौ, एबनॉर्मल के संबंध में चौंतीस सौ पचास रुपये, टोटल अट्ठावन हज़ार पचास रुपये का माल आग लगने के फलस्वरूप जला था। अब हम क्लेम की राशि ज्ञात करेंगे, तो इकतीस मार्च 2020 को जो माल जल गया था उसका वैल्यू अट्ठावन हज़ार पचास रुपये है। इसमें से जो बच गया माल उसको हम घटा देंगे, तो हमें जो स्टॉक की हानि हुई है व्यवसायी को वो बावन हज़ार दो सौ पचास रुपये की हुई है। क्योंकि व्यवसायी ने इससे कम मूल्य का बीमा कराया है, अगर उसने बीमा साठ हज़ार रुपये का कराया होता तो उसको बावन हज़ार दो सौ पचास रुपये का क्लेम मिल जाता।
परंतु उसने उससे कम मूल्य का बीमा ले रखा है, तो हम एवरेज क्लॉज एप्लीकेबल होगा और हम क्लेम की राशि ज्ञात करेंगे। सूत्र है अमाउंट ऑफ पॉलिसी को ऊपर लिखना है, एक्चुअल लॉस ऑफ स्टॉक को उससे मल्टीप्लाई करना है और फिर डिवाइड कर देना वैल्यू ऑफ स्टॉक का। तो पचास हज़ार रुपये पॉलिसी है, एक्चुअल में जो लॉस हुआ वो बावन हज़ार दो सौ पचास का है और आग लगी उस दिन हमारा स्टॉक था पचास अट्ठावन ज़ीरो पचास का, अट्ठावन हज़ार पचास का। इस प्रकार से जो क्लेम की राशि निकल के आएगी वो पैंतालीस हज़ार चार रुपये होगी। धन्यवाद।